रानी एक गरीब स्टूडेंट थी। उसके पिता मेहनत मजदूरी करके उसे पढ़ा लिखा रहे थे। उसकी माँ घर का सारा काम किया करती थी। एक रोज रानी के माता पिता आपस में सुबह सुबह बात कर रहे थे।
कुछ ही दिनों बाद रानी school से निकलकर कॉलेज में चली जाएगी। कॉलेज में फीस भी ज्यादा लगेगी, लेकिन किसी तरह मैं अपनी बेटी की पढ़ाई लिखाई बंद नहीं करूंगा।
आपने बिल्कुल सही कहा। देखना एक दिन हमारी बेटी हमारी गरीबी तो दूर करेगी ही, साथ ही साथ इतना बड़ा नाम करेगी, इतना लड़के भी नहीं कर पाते। लेकिन आपने उसके जन्मदिन के बारे में कुछ सोचा है? तभी वहाँ पर school ड्रेस में तैयार होकर रानी आ गई। माँ पिताजी, मैंने आप दोनों की सारी बातें सुन ली। मुझे आप दोनों से कोई भी बड़ा गिफ्ट नहीं चाहिए। आप लोग मुझे पढ़ा लिखा रहे हैं, इससे बढ़कर गिफ्ट क्या हो सकता है मेरे लिए?
देखा तुमने, हमारी बेटी बड़ी होने के साथ साथ समझदार भी हो गई है।
ठीक है, आप लोग बातें करो, मैं school जाती हूँ। रानी अपने माता पिता का आशीर्वाद लेकर school चली गई। school वहाँ से पाँच किलोमीटर दूर था, इसलिए वो रिक्शा से school जाती थी। जैसे ही वो school पहुँची, वैसे ही एक कार रुकी। उस कार से दो लड़कियाँ पिंकी और रिंकी उतरी। Okay dad, bye. Bye uncle, thank you so much कि आपने मुझे ड्रॉप कर दिया। इधर रानी रिक्शे वाले को किराया दे रही थी। ये लो चाचा। इतने में पिंकी और रिंकी की नजर रानी पर पड़ी। रानी, तुम रोज रोज रिक्शा से आती हो, तुम्हें बेइज्जती महसूस नहीं होती? हम लोग कार से आते हैं, तुम्हें भी ऐसा लगता होगा ना कि काश मैं भी कार से school आ पाती। पिंकी और रिंकी, मुझे सब समझ आता है कि तुम इस तरीके की बातें मुझसे क्यों करती हो। तुम लोगों को अपनी अमीरी का घमंड है, लेकिन मैं एक बात बता दूं, अगर पर्सनली देखा जाए तो तुम दोनों मुझसे ज्यादा गरीब हो, क्योंकि मैं school जाने के बाद शाम को बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती हूँ। ट्यूशन पढ़ाकर जो पैसे मिलते हैं उन्हीं पैसों से मैं रिक्शे का किराया देती हूँ, लेकिन तुम लोग तो अपने पिता के दम पर कार में बैठकर आती हो। करा ली बेइज्जती, चल क्लास में चलते हैं। इसमें बेइज्जती वाली क्या बात है? रानी, हमने तुम्हारी बेइज्जती की, तुमने हमारी बेइज्जती कर दी, बात बराबर। बुरा तो नहीं लगा ना तुम्हें? यही सवाल मैं तुमसे पूछती हूँ, बुरा तो नहीं लगा तुम्हें? नहीं, मुझे तो बुरा नहीं लगा। जो सवाल तुम्हारा था वही सवाल मेरा था, इसलिए जो जवाब तुमने दिया वही जवाब मेरा भी है। मुझे भी बिल्कुल बुरा नहीं लगा। सभी लोग क्लास के अंदर चले गए। क्लास में टीचर हिस्ट्री पढ़ा रहे थे।
कल मैंने तुम लोगों को ताजमहल की हिस्ट्री पढ़ाई थी। अब मैं तुमसे ताजमहल से रिलेटेड ही सवाल पूछ लूंगा।
सर, हमें अच्छी तरह याद है आपने क्या पढ़ाया था। पूछिए जो भी सवाल आपको पूछना है।
तो बताओ ताजमहल किस शहर में बना हुआ है और ताजमहल क्यों और किसने बनाया था? रिंकी, मुझे लगता है तुम ओवर एक्साइटेड हो, इसलिए तुम ही सवाल का सबसे पहले जवाब दोगी।
सर, ताजमहल बनाने वालों के हाथ काट दिए गए थे।
पर यह तो मैंने बताया ही नहीं था। ये बात अभी तक रहस्य बनी हुई है कि सच में ताजमहल बनाने वालों के हाथ काट दिए गए थे या नहीं। बताओ ताजमहल किस शहर में है? इतना ही बता दो तो जान जाऊं तुम्हें।
सर, ताजमहल उत्तर प्रदेश में मौजूद है।
बेटा, उत्तर प्रदेश एक राज्य है। उत्तर प्रदेश के अंदर बहुत सारे शहर हैं, उनमें से किसी एक शहर में ताजमहल बना हुआ है।
सर, मुझे पता था, पता नहीं क्यों याद नहीं आ रहा है। मेरे गले में है, ज़ुबान पर नहीं आ रहा है बस।
पिंकी, तुम बताओ, ताजमहल कहाँ स्थित है और इसे किसने और क्यों बनवाया था?
सर, ताजमहल आगरा में स्थित है और इसे अकबर ने बनवाया था। पिंकी का जवाब सुनकर सारे बच्चे ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे।
चुप हो जाओ, इसमें हंसने वाली कौन सी बात है? पिंकी, तुमने एक जवाब तो सही दिया कि ताजमहल आगरा में स्थित है, लेकिन इसे अकबर ने नहीं बनवाया था। रानी, क्या तुम्हें इसका सही जवाब पता है?
हाँ सर, ताजमहल आगरा में बना हुआ है और इसे शाहजहां ने अपनी पत्नी मुमताज़ महल की याद में बनवाया था। वहाँ पर मुमताज़ महल के साथ साथ शाहजहां का भी मकबरा बना हुआ है।
बिल्कुल ठीक जवाब दिया तुमने रानी। अब तुम सबको पता चला कि इस क्लास की मॉनिटर हर साल रानी को ही क्यों बनाता हूँ मैं। खैर, ये साल तुम लोगों का आखिरी साल है इस school में, इसलिए मन लगाकर पढ़ाई करो।
इस बात से रिंकी और पिंकी रानी से चिढ़ गई। छुट्टी होने के बाद रानी रिक्शे पर बैठकर वहाँ से चली गई, लेकिन रिंकी और पिंकी school के बाहर खड़े होकर उसे जाता हुआ देख रही थी। ये अपने आप को कुछ ज़्यादा ही इंटेलिजेंट नहीं समझती। सारे बच्चे हमारा जवाब सुनकर हंसने लगे और इसका जवाब सुनकर सभी बच्चों ने तालियाँ बजाई। इस बात का बदला तो हम लेकर ही रहेंगे। खैर, रानी अपने घर पहुँच गई। घर पहुंचकर वो अपनी माँ का खाना बनाने में हाथ बटाने लगी। रानी, सारे बच्चे आ चुके हैं, सिर्फ़ रोटियाँ बनानी रह गई हैं, मैं बना लूँगी। तू जाकर बच्चों को पढ़ा। ठीक है माँ, किसी भी मदद की ज़रूरत हो तो बता देना। रानी उन बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने लगी। ट्यूशन पढ़ाने के बाद उनमें से एक बच्ची बोली, रानी दीदी, आप कितना प्यार से पढ़ाती हो, सब कुछ बहुत आसानी से समझ में भी आ जाता है। मेरी school टीचर तो दिन भर हाथ में डंडा लेकर पढ़ाई करती हैं, फिर भी हमें कुछ भी समझ में नहीं आता। अगर हम आपसे ट्यूशन ना पढ़ें तो हम कभी पास ना हो पाए। ऐसे ही पढ़ाई करते रहना, एक दिन बड़ी होकर तुम सब बहुत बड़े अफसर बनोगी, ये मेरा वादा है तुम लोगों से। रानी की एक बात बहुत अच्छी थी, वो भले ही एक गरीब परिवार से थी, लेकिन उसके अंदर कॉन्फिडेंस भरपूर था। जिन बच्चों को वो ट्यूशन पढ़ाती थी, उनके अंदर भी हमेशा कॉन्फिडेंस भर दिया करती थी। ऐसे ही दिन बीतते गए और रानी का Birthday आ गया। school की छुट्टी होते ही तेज बारिश शुरू हो गई। ओह, आज बारिश शुरू हो गई, रिक्शे वाला भी नहीं आएगा। तभी उसके पास पिंकी और रिंकी आ गई। उन दोनों के हाथ में एक बहुत बड़ा बॉक्स और कुछ थैलियां थी। क्या हुआ, आज तुम दोनों की कार तुम्हें लेने नहीं आई क्या? नहीं यार, हम दोनों के डैड आज कहीं बाहर गए हुए हैं। इतनी तेज बारिश शुरू हो गई तो हम लोग metro से जाने वाले हैं। चल रानी, आज तुझे हम metro की सैर कराते हैं। नहीं नहीं, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो, मैं चली जाऊँगी। रानी, मुझे लगता है तुम हम दोनों से अभी तक नाराज़ हो। हम दोनों तुमसे बताना तो नहीं चाहते थे, लेकिन तुम नखरे कर रही हो तो बताना ही पड़ेगा। इस बॉक्स में केक है, आज तुम्हारा जन्मदिन है, हमने सोचा साथ में सेलिब्रेट करेंगे, लेकिन तुम तो हमारे साथ चलने को ही तैयार नहीं हो। क्या तुम दोनों को मेरा जन्मदिन याद है?
बचपन से हम लोग साथ में ही पढ़ रहे हैं तो भला याद क्यों नहीं होगा? चलो हमारे साथ, metro ट्रेन के अंदर ही हम केक काट लेंगे, क्योंकि बारिश भी बहुत तेज हो रही है। school में सर अलाउ नहीं करेंगे। <laughs> तुम दोनों इतनी प्यार से ये सब लेकर आई हो तो ठीक है, मैं तुम लोग के साथ चलती हूँ metro ट्रेन में। रानी उन दोनों के साथ metro ट्रेन में चढ़ गई। सबसे पहले पिंकी ने केक निकाला। जैसे रानी ने केक काटा, वैसे ही रिंकी ने रानी की खोपड़ी पकड़ी और केक में डुबो दी। उसके बाद पिंकी ने रिंकी के बैग से ढेर सारा गोबर निकाला और उसके मुंह पर मल दिया। अब रानी को सांस लेने में भी परेशानी होने लगी। छोड़ो मुझे, ये क्या कर रही हो तुम लोग? इतने में उस ट्रेन में मौजूद आसपास के लोगों को भी ये सब बहुत बुरा लगने लगा। तभी एक आदमी बोला,
ये क्या बदतमीजी कर रही हो तुम सब? आज उसका Birthday है, उसके मुंह पर तुम लोगों ने गोबर और ये सब केमिकल लगा दिया। ये बदतमीजी अच्छी बात नहीं है।
जैसे ही ट्रेन रुकी, रानी बिना कुछ बोले बाहर आ गई। बाहर बारिश में ही उसने अपना मुंह धो लिया और पैदल ही अपने घर चली गई। अब आया मजा, खुद को बहुत बड़ी तोप समझ रही थी ना। शाम को रानी भीगते हुए घर पहुंची, पर उसने उस बारे में किसी को कुछ नहीं बताया। रात में उसके माता पिता ने उसका जन्मदिन बहुत अच्छे से मनाया। ऐसे दिन बीतते गए और फाइनल एग्जाम भी खत्म हो गए। रिजल्ट आने के बाद प्रिंसिपल ने सभी बच्चों को फेयरवेल पार्टी के लिए बुलाया।
आज मैंने आप सभी को यहाँ पर इसलिए बुलाया है क्योंकि आज के बाद आप इस school में दिखाई नहीं देंगे। लेकिन मैं बधाई देना चाहूंगा रानी को, जिसने इस पूरे स्टेट में टॉप किया है, जिससे पूरे राज्य में हमारे school का नाम रोशन हुआ है। एक गरीब परिवार की होने के बावजूद इतना बड़ा नाम किया। हमारा school तुम्हारा बहुत बहुत आभारी है बेटा। यह है सिद्धार्थ सर, आगे की पढ़ाई तुम इनके कॉलेज में कर सकती हो। तुम्हें पढ़ाई का कोई खर्चा नहीं देना पड़ेगा इन्हें। तुम जो भी बनना चाहती हो, जो भी पढ़ाई करना चाहती हो, तुम कर सकती हो।
रानी बहुत खुश हुई। उसने ये बात अपने माँ बाप को बताई। उसके माता पिता भी बहुत खुश हुए। दिन बीत गए और पढ़ लिख कर रानी आईपीएस ऑफिसर बनकर लाल बत्ती गाड़ी में पिंकी और रानी से मिली। उसके बॉडीगार्ड्स के हाथ में ढेर सारा गोबर था। मैं रानी हूँ, पहचान तो गई ही होगी तुम दोनों। बॉडीगार्ड्स, जैसा बोला था वैसा कर दो। बॉडीगार्ड्स ने ढेर सारा गोबर पिंकी और रानी के मुंह पर मल दिया। इसके बाद रानी अपनी गाड़ी में बैठी और वहां से चली गई। पिंकी और रिंकी उसका ये अंदाज देखते ही रह गए। गोवर्धन दास की पांच बेटियां थीं। वो अभी बहुत छोटी थी। पांचों उस गांव में एक साथ ही खेला करती थी। गोवर्धन दास बेचारा बहुत गरीब था। उसकी पत्नी मर चुकी थी। किसी रोज पांचों बहनें गांव में दूसरे बच्चों को साइकिल चलाता हुआ देखकर बहुत खुश हो रही थी। दीदी, मुझे भी साइकिल चलाने का बहुत मन होता है। मन तो मेरा भी होता है, पर क्या कर सकते हैं। सुना है साइकिल बहुत महंगी मिलती है। अभी हम अपने पापा से साइकिल लेने के लिए भी नहीं कह सकते। बड़ी मुश्किल से वो हमें पढ़ा लिखा रहे हैं। रानू मीनू, चलो उन लोगों के पास चलते हैं। उनसे कहते हैं कि हमें भी थोड़ी देर के लिए साइकिल चलाने को दो। हाँ चिंकी दीदी, ये आपने बिल्कुल सही कहा। चलो चलते हैं।
पाँचों बहनें उन बच्चों के पास गईं जो लोग साइकिल चला रहे थे। क्या तुम लोग हमें भी साइकिल चलाने दोगे?
लड़की होकर साइकिल चलाओगी?
पप्पू उन लड़कियों का मज़ाक उड़ाने लगा। पप्पू के दोस्त ने उसके कान में कहा।
अरे, इन लड़कियों को साइकिल चलाने देते हैं, फिर इन्हें गिराने में बड़ा मज़ा आएगा।
ये तो बड़ा अच्छा आइडिया है। ठीक है, ये लो, तुम लोग साइकिल चला लो।
सबसे पहले चिंकी ने साइकिल चलाना शुरू किया, लेकिन जैसे ही वो साइकिल लेकर थोड़ा आगे बढ़ी, वैसे ही पप्पू ने उसे धक्का दे दिया और वो गिर गई। उसे चोट भी लग गई। इतने में पप्पू का बाप वहाँ आ गया।
तुम लड़कियों को साइकिल चलाते हुए शर्म नहीं आती? इतनी महँगी साइकिल लेकर दी थी हमने पप्पू को, और तुम लोगों ने मेरे बच्चे की साइकिल तोड़ दी। अरे, जब साइकिल खरीदने की औकात नहीं है तो साइकिल चलाने की भी ज़रूरत नहीं है। बोल देना अपने बाप को।
इतने में वहाँ पर गोवर्धन दास आ गया। उसने ये सब देख लिया था। उसने पप्पू और उसके पिता को कुछ भी नहीं कहा और अपनी बेटियों को लेकर घर वापस आ गया।
तुम लोगों को उस पप्पू की साइकिल चलाने की क्या ज़रूरत थी? उसकी साइकिल तो जरा सी भी नहीं टूटी, फिर भी उसका बाप इतना चिल्ला रहा था।
पापा, वो लोग साइकिल चला रहे थे तो हमने सोचा हम भी चलाकर देखते हैं। वो लोग भी तो हमारे साथ खेलने आते हैं, हमने तो कभी मना नहीं किया।
मुझे पता है, मेरी बच्चियों को भी साइकिल चलाने का मन होता है, पर मुझसे कभी कहती नहीं। मैं जल्द ही अपनी बेटियों के लिए एक साइकिल लाकर ज़रूर दूँगा।
गोवर्धन दास सब्ज़ी का ठेला लगाता था। उसने दिन रात मेहनत की और बड़ी मुश्किल से एक साइकिल ही खरीद पाया। वो साइकिल लेकर अपने घर पहुँचा। नई साइकिल को देखते ही पाँचों लड़कियाँ बहुत खुश हो गईं। पापा, ये साइकिल किसकी है?
अरे मेरी बच्चियों, ये साइकिल तुम लोगों की ही है। तुम लोगों को क्या लगता है, क्या मैं तुम लोगों के लिए साइकिल भी नहीं खरीद सकता?
नहीं पापा, ऐसी बात नहीं है। आप हमें पढ़ाने लिखाने के लिए बहुत मेहनत करते हो, यही हमारे लिए बहुत है।
अरे, मैं तुम सब के लिए अलग अलग साइकिल तो खरीद नहीं सकता। फ़िलहाल एक साइकिल से ही तुम पाँचों काम चलाओ।
उन पाँच लड़कियों को ठीक से साइकिल चलाना नहीं आता था, लेकिन अब तो खुद की साइकिल हो चुकी थी। तो उन बहनों ने मिलकर एक साथ साइकिल सीखना शुरू कर दिया। दो महीने में ही वो पाँचों बहनें साइकिल चलाना सीख गईं। दीदी, हमें हर रोज दो किलोमीटर पैदल चलकर school जाना पड़ता है तो कल से हम इसी साइकिल से school जाया करेंगे। लेकिन मीनू दीदी, हम पाँच लोग एक साइकिल से भला school कैसे जाएँगे? जाएँगे और ज़रूर जाएँगे। अगली सुबह पापा से छुपकर उन पाँचों बेटियों ने अपनी साइकिल निकाल ली। चिंकी ने साइकिल चलाने का फैसला किया। दो बहनें पीछे बैठ गईं और दो बहनें आगे। चिंकी ने साइकिल चलाना शुरू किया। लोग उन्हें देख देख कर हंसने लगे, लेकिन किसी तरह वो school पहुँच गईं। क्या बात है दीदी, आपने साइकिल चलाने के मामले में तो बड़ों बड़ों को पीछे छोड़ दिया। इस तरह धीरे धीरे उन सभी बहनों ने एक साइकिल पर चार लोगों को बिठाकर साइकिल चलाना इतनी छोटी सी उम्र में ही सीख लिया। पप्पू के दोस्त और पप्पू का पिता उन लड़कियों का खूब मज़ाक बनाया करते थे।
इन पाँचों लड़कियों की बेशर्मी तो देखो, एक साइकिल पर पाँच लोग बैठकर जाती हैं। अरे जब अभी से इनका ये हाल है, तब ये बड़ी हो जाएँगी तब क्या होगा? बड़ी होकर ये अपने बाप और गाँव की नाक कटाएँगी और कुछ नहीं।
वक्त बीतता गया और उनकी पाँचों बेटियाँ जवान हो गई। गोवर्धन दास भी अब बूढ़े हो चले थे। एक रोज पप्पू का पिता गोवर्धन दास की सब्ज़ी के ठेले के पास आया।
अरे गोवर्धन, दो किलो आलू और एक किलो प्याज देना जरा।
गोवर्धन ने उसे सब्ज़ियाँ दे दी।
गोवर्धन दास कभी कभी तुम पर बहुत तरस आता है। तुमने पाँच पाँच लड़कियाँ तो पैदा कर ली, लेकिन अब इस उम्र में पछतावा तो होता ही होगा।
किस बात का पछतावा?
अरे पछतावा इसी बात का कि अगर पाँच लड़कियों के अलावा तुम्हारा एक बेटा भी होता तो इस उम्र में तुम्हारी मदद कर पाता। अरे कम से कम बुढ़ापे में तुम्हें सब्ज़ी का ठेला नहीं लगाना पड़ता।
देखिए, मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजिए। मेरे मन में कभी ऐसा ख्याल नहीं आया कि मेरी पाँच बेटियों के अलावा एक बेटा भी होता। मुझे अपनी बेटियों पर नाज है। वैसे तुम्हारा बेटा पप्पू कल नशा करते हुए पकड़ा गया था। पुलिस उसे जेल में उठाकर ले गई। छुटाया नहीं।
इतने में पप्पू के पिता ने सब्ज़ी का थैला उठाया और वहाँ से चला गया। रात को गोवर्धन सब्ज़ी बेचकर अपने घर वापस आ गया। चिंकी और बाकी की बहनें मिलकर अपनी साइकिल धो रही थी।
अरे मेरी बच्चियाँ साइकिल धो रही हैं। ये साइकिल भी कितनी खुशकिस्मत है मेरी तरह। मैं और ये साइकिल दोनों ही बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन मेरी पाँचों बेटियाँ ना ही इस साइकिल को बूढ़ा होने दे रही हैं और ना ही मुझे।
पापा, आप ऐसी बातें मत किया करो। आप तो अभी जवान हो और हमारी साइकिल भी अभी जवान ही है।
चिंकी बेटा, अब तुम लोग बड़ी हो गई हो। तुम पाँचों अभी भी एक साइकिल से ही घूमती रहती हो। तुम लोगों को पता है, गाँव वाले जब भी तुम पाँचों को एक साइकिल पर देखते हैं, उन्हें जलन होने लगती है।
पापा, गाँव वालों को जलाने के लिए हम पूरे गाँव में एक साइकिल पर पाँच लोग बैठकर चलाते रहते हैं। इस गाँव में किसी लड़के की इतनी हिम्मत नहीं है कि वो पाँच लोगों को बिठाकर साइकिल चला सके। खैर, चिंकी ने सभी के लिए खाना बनाया और खाना खाकर सभी लोग सो गए। अगले दिन सुबह सुबह गाँव में बहुत भीड़ लग गई। गोवर्धन दास और उसकी बेटियों ने जब माइक पर किसी के ज़ोर ज़ोर से बोलने की आवाज़ सुनी, तब वो लोग भी वहाँ पर पहुँच गए। एक आदमी माइक पर सबको कुछ बता रहा था।
सुनो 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 गाँव वालों, ये है मिस्टर खन्ना। इनकी बहुत बड़ी साइकिल की कंपनी है। दो दिन बाद इस गाँव में साइकिल की रेस होने वाली है। जो भी ये साइकिल की रेस जीतेगा, उसे पाँच लाख नगद इनाम तो मिलेगा ही। उसके साथ साथ खन्ना साहब की साइकिल की कंपनी के लिए वो अगले दस सालों के लिए ब्रांड एम्बेसडर भी बन जाएगा। उन्हें हर साल बीस लाख रुपए मिलेंगे। उन्हें टीवी और अखबारों में भी दिखाया जाएगा।
ये सुनकर गोवर्धन दास की पाँचों बेटियाँ बहुत खुश हुई। मेरी बहनों, अब वक्त आ गया है इन गाँव वालों को और पूरी दुनिया को अपना असली हुनर दिखाने का। ये गाँव वाले और पूरी दुनिया हम बेटियों को बहुत कमज़ोर समझती है। जब देखो तब ये गाँव वाले हमारे पापा को ताना मारा करते हैं कि काश हमारा कोई भाई भी होता। लेकिन इस बार हम इन सबको दिखा देंगे कि लड़कियाँ किसी से कम नहीं होती।
मेरी बच्चियों, तुम लोग इस रेस में हिस्सा लो। मैं तुम लोगों को नहीं रोकूँगा। इस गाँव वालों को दिखा दो कि तुम पाँचों मिलकर पूरी दुनिया जीत सकती हो। इस गाँव की लड़कियों के लिए तुम पाँचों एक नई प्रेरणा बनकर उभरने वाली हो।
अपने पिता की ये बातें सुनकर पाँचों बेटियाँ कॉन्फिडेंस से भर गई। दो दिन बीत गए और कंपटीशन शुरू होने वाला था।
मेरी बहनों, ध्यान से सुनो, इस गाँव में सारे लड़के और लड़कियाँ अकेले अकेले साइकिल चलाएँगे। ये तो बहुत नॉर्मल है। हम लोगों ने पिछले बीस सालों से एक साइकिल पर पाँच लोग बैठकर साइकिल चलाने की प्रैक्टिस की है। तो हम पाँचों एक साथ एक साइकिल इस रेस में हिस्सा लेंगे। ठीक है दीदी, हम तैयार हैं।
सारा गाँव एक साथ इकट्ठा हो गया है इस ज़बरदस्त रेस को देखने के लिए। एक तरफ़ गाँव के हट्टे कट्टे लड़के हैं तो दूसरी तरफ़ है इस गाँव की पाँच लड़कियाँ जो इस रेस में हिस्सा ले रही हैं। इन सभी के लिए एक बार जोरदार तालियाँ हो जाए। तो रेस शुरू करते हैं। One, two, three and go.
तो इस तरह से रेस शुरू हुई। चिंकी ने साइकिल चलाना शुरू किया। चिंकी की दो बहनें पीछे और दो बहनें आगे बैठी थी। सभी लोग ये नज़ारा देखकर दंग रह गए। खन्ना साहब और उस एंकर की आँखें फटी की फटी रह गई।
अरे ये क्या हो रहा है? ऐसी रेस तो मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली बार देखी है। पाँच लड़कियाँ एक साइकिल पर, फ़िलहाल लड़के आगे हैं। Come on girls, power, come on. और ये क्या, पाँच लड़कियाँ लड़कों से आगे निकलती हुई। बस थोड़ी सी ही रेस की बाकी है, लड़कियाँ अभी भी आगे और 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 फाइनली ये पाँचों लड़कियाँ रेस जीत गई। इन पाँचों लड़कियों के लिए एक बार जोरदार तालियाँ हो जाए। आज तो कमाल हो गया, आठवां अजूबा देखने को मिला आज।
वो रेस जीत गई और उन्हें पाँच लाख का इनाम तो मिला ही, साथ ही साथ वो उस कंपनी की ब्रांड एम्बेसडर भी बन गई, जिससे उन्हें हर साल दस लाख रुपए का पैकेज मिलेगा। कुछ ही सालों में उन्होंने बहुत अच्छा घर बनवा लिया और खुशी खुशी उस गाँव में पूरे सम्मान के साथ रहने लगे।